So hello guys, welcome back to the channel quickeasylaw. आज हम पढ़ेंगे यूनिट नंबर सेवन के अंदर FAMILY LAW का जो भी HINDU LAW से रिलेटेड चीज़ें होंगी वो सारी की सारी मैं एक ही इसी वीडियो के अंदर कवर कर दूंगा, जिसमें schools of Hindu laws, marriage कैसे होती है HINDU MARRIAGE ACT में, डिवोर्सेस, मेंटेनेंस और इंपॉर्टेंट केस लॉज है। जो भी जो है UNIT-7 की FAMILY LAW की HINDU LAW से रिलेटेड चीज़ होगी वो आपकी सिर्फ एक सिंगल वीडियो के अंदर कवर हो जाएगी। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए ये syllabus मैंने लगा रखा है, ये मेरा NET का सर्टिफिकेट है। अगर आपने टेलीग्राम पे अब तक इस चैनल को फॉलो नहीं किया है तो कर लीजिएगा। जो गलतियाँ होंगी, एरर होंगे, लास्ट मिनट टिप्स होंगे, मैं सीधे टेलीग्राम चैनल पे ही डालूंगा। तो बच्चों आइए शुरू करते हैं। मेरे पास इस टाइम टाइम बहुत कम था तो मैंने क्या किया है, सीधे अपने नोट्स जो थे उसकी फ़ोटो खींच दी है। राइटिंग बहुत ख़राब है मैं जानता हूँ, तो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूँगा। देखो HINDU LAW के अंदर जो सोर्स और स्कूल्स जो है, इसमें क्या है, जो एंशंट सोर्स है उन्हें हम कहते हैं श्रुति, स्मृति और कस्टम्स। ठीक, श्रुति, स्मृति और कस्टम। और मॉडर्न सोर्सेज को हम कहते हैं इक्विटी, जस्टिस, गुड कॉन्शियस और लेजिस्लेशन। ये एंशंट सोर्सेज कहलाते हैं और ये मॉडर्न सोर्सेज कहलाते हैं। यहाँ श्रुति जो है ना, श्रुति का मतलब होता है कि क्या चीज़ कही गई है, और स्मृति का मतलब क्या चीज़ होती है, व्हाट इज़ रिमेंबर्ड, क्या चीज़ जो है स्मरण की गई है। ये चीज़ आप याद रखिएगा। स्कूल जो है HINDU LAW के अंदर क्या है, एक तो मिताक्षरा स्कूल होता है और एक दया भागा स्कूल होता है। इसको मैंने सिंपल ऐसे याद रखा था, डीजे जो गा-, शादियों में आता है, तो दया भागा लिखा है जिमुत वाहना ने, और जो रह गया विघ्नेश्वरा, वो मिताक्षरा स्कूल लिखना है विघ्नेश्वरा ने, और यज्ञ ऑन यज्ञ याज्ञवल्क्य स्मृति के ऊपर। It is not applicable to Bengal and Assam. तो मिताक्षरा स्कूल जो है बंगाल और असम पे अप्लाई नहीं होता है, और दया भागा जो स्कूल है वो बंगाल और असम पे अप्लाई होता है, और डीजे याद रखना है बात। स्पेशल MARRIAGE ACT का ईयर था 1954, HINDU MARRIAGE ACT 1955 में आया था। और इसके बाद जो भी HINDU MARRIAGE ACT का आप बेयर एक्ट अपने साथ लेके बैठ जाओ, अभी नहीं लाए तो वीडियो पॉज करके ले आओ। HINDU MARRIAGE ACT है 1955 में आया था, और इसके रिले-, बाद जो भी HINDU MARRIAGE ACT, succession हो गया, guardianship, adoption, maintenance, ये सारे के सारे जो है 1956 में आ गए हैं। ठीक, ये चीज़ आपको याद रखनी है, तभी मैंने लिखा हुआ है। इसके बाद जो है सेक्शन 5 जो है ये बात करता है किस चीज़ की, conditions of a valid marriage in Hindu marriage के अंदर। तो हम वो कंडीशंस थोड़ा सा देख लेते हैं। पहली कंडीशन क्या देती है, मोनोगैमी, मतलब किसी की भी एक या उससे ज़्यादा वाइफ नहीं होनी चाहिए, ऑलरेडी उसकी शादी नहीं होनी चाहिए। इंसैनिटी मतलब पागल ना हो, एज उसकी जो है सेक्शन 18 के हिसाब से वैलिड हो गई हो, और अगर आप सेक्शन 18 की एज वायलेट करते हो तो ये सज़ा भी है। तो आपको सेक्शन 5 के अंदर मैंने सेक्शन 17 बता दिया, ये वाली चीज़ कहाँ मेंशनड है, एज का मैंने आपको ये बता दिया। सेक्शन 18 में क्या सज़ा है, 1 लाख तक का फ़ाइन जो है और 2 साल तक की सज़ा है। और प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप जो है और सपिंडा रिलेशनशिप, ये भी सेक्शन 18 के अंदर मेंशन्ड है। और ये, ये सारी क्या कंडीशंस है, कंडीशंस जिनको फुलफिल आपको हर हाल में करना है। अगर इनमें से एक भी, और ये सेक्शन 5 की कौन सी कंडीशंस है भैया, अगर इनमें से एक भी चीज़ हो गई ना वहाँ, या एक भी चीज़ आप वॉयलेट करें तो शादी जो है सीधे क्या है मानी नहीं जाएगी, वो शादी जो है वैलिड नहीं मानी जाएगी। ये सेक्शन 18 में बात करते हैं। ये चीज़ याद रखना, 5 का जो सब क्लॉज 4 है, पहले प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप आता है और फिर सपिंडा रिलेशनशिप आता है। पर जब डेफिनेशन क्लॉज होता है तो सपिंडा पहले आता है और प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप बाद में आता है। डेफिनेशन क्लॉज के अंदर मैं आपको बात कर रहा हूँ, ठीक। सेक्शन 3 का एफ जो है वो सपिंडा के बारे में बात करता है और सेक्शन 3 का जी जो है वो प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप की बात करते हैं। इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट केस लॉ भी है, Sarla Mudgal versus Union of India 1995 का और Lily Thomas versus Union of India 2006 का। ये जो इंपॉर्टेंट केस लॉज है ये आप ज़रूर याद कर लीजिए। सरला मुदगल वाले केस में क्या किया गया था, अगर कोई बंदा जो है वो कन्वर्ट कर लेता है सेकेंड मैरिज के लिए इस्लाम में, तो जो फर्स्ट मैरिज है ना वो ऑटोमेटिकली डिसॉल्व नहीं होगी। और लिली थॉमस में भी यही था कि बहुत सारे नॉन मुस्लिम लोग जो थे वो इस्लाम फेथ में कन्वर्ट होकर सेकेंड शादी कर लेते थे। तो क्या है, कोर्ट ने ये लिली थॉमस में कहा जब तक आपने अपनी पहली वाइफ को DIVORCE नहीं दिया है तब तक सेकेंड मैरिज जो है वैलिड ही नहीं मानी जाएगी, ठीक। ये दोनों केस लॉज जो है सिमिलर चीज़ों से बात करते हैं, दोनों केस लॉज को आप विद ईयर याद कर लीजिए। ये चीज़ मैंने सेम सेम चीज़ हमें लिखी हुई है। तो सेक्शन 7 जो है Hindu Marriage Act की बात करें, वो बात करते हैं कौन सी सेरेमनीज जो हैं आपकी ज़रूरी होनी चाहिए शादी के टाइम पे। तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि आपको आपकी कस्टमरी राइट्स और सेरेमनीज़ को पूरा करना चाहिए। और सेक्शन 7 के आगे अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो लिख लीजिए इट शुड इंक्लूड सप्तपति। और सप्तपति क्या होता है, 7 steps by the grind groom, bridegroom and the bride jointly, जब वो मिलके सेक्रेड फायर के सामने 7 कदम लेते हैं। तो जैसे ही 7वां कदम ले लिया जाता है सेक्शन 7 के अंदर, इट इज़ वो जो है मैरिज पूरी हो जाती है। और जो कौन सी मैरिज, जो सेरेमनी होती है शादी की, वो पूरी हो जाती है। एज इट इज़ 7 सेक्शन याद कर लो आप। सेक्शन 8 रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं और रजिस्ट्रेशन के ऊपर एक इंपॉर्टेंट केस लॉ है सीमा वर्सेस अश्वनी कुमार 2006। ये केस लॉ ना आप याद कर लेना, बार बार पूछते हैं। सेक्शन 9 जो है कॉन्जुगल राइट्स के बारे में बात करते हैं। कॉन्जुगल राइट्स क्या होते हैं, जब बेसिकली क्या होता है, जब हस्बैंड और वाइफ जो होते हैं वो विदाउट रीजनेबल कॉज ना क्या कर देते हैं, एक दूसरे की साथ रहने से विड्रॉ कर देते हैं, मना कर देते हैं कि भाई साहब मैं तो नहीं रह रहा, और कोई कॉज नहीं देते दूसरे को। तब जो है सेक्शन 9 के अंदर कोर्ट के अंदर रेस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुगल राइट्स की एप्लीकेशन डाली जाती है, जिसमें कोर्ट कहता है कि यार यार तुम लोग मियाँ बीवी हो, साथ रहा करो। इसमें इंपॉर्टेंट केस लॉ है सरोज रानी वर्सेस सुदर्शन कुमार 1984 का और टी सरिता 1983 का, कॉन्जुगल राइट्स के बारे में बात करते हैं। सेक्शन 10, सेक्शन 10 बात करता है जुडिशियल सेपरेशन के बारे में। जुडिशियल सेपरेशन क्या होता है, जब कोर्ट जो है उन बंदों को कहती है कि भैया अब आप अलग अलग रहो। नाइन में कहती है साथ में रहो, टेन में कहती है अब अलग रहो। और इसके अंदर एक चीज़ इंपॉर्टेंट क्या है, अलग अलग रहने के लिए आपको कोई ग्राउंड भी तो लेने पड़ते होंगे कि क्यों क्यों आप अलग रहो। तो ग्राउंड जो है वो सेम होते हैं DIVORCE के जो ग्राउंड है ना, उन्हीं ग्राउंड्स पे ही थर्टीन वन और थर्टीन टू के अंदर जो है आप जो है जुडिशियल सेपरेशन में कोर्ट में कह सकते हो कि अब मुझे इस इंसान के साथ नहीं रहना है। थर्टीन वन में क्या होता है, हस्बैंड भी लगा सकता है ग्राउंड और वाइफ भी लगा सकती है, पर थर्टीन टू के जो ग्राउंड्स हैं these are only available to wife only. उम्मीद करता हूँ LL.B के अंदर आपने थोड़ी सी पढ़ाई की होगी और आपको समझ आ रहा होगा। मैं काफ़ी ऊपर ऊपर से पढ़ा बता रहा हूँ कि ये सब चीज़ें क्या होती थी। सेक्शन इलेवन जो है वॉइड मैरिजेस की बात करता है, तो जो सेक्शन फाइव का वन, फोर और फाइव जो है, वन, फोर और फाइव ये जो है वॉइड मैरिज होती है सेक्शन इलेवन के अंदर, और जो बाकी के ग्राउंड्स रह गए वो सेक्शन ट्वेल्व के अंदर वॉइडेबल मैरिज के अंदर कवर हो जाते हैं। वॉइड मैरिज मतलब एक ऐसी शादी, it is from the very starting it is not valid. और वॉइडेबल में क्या है, जब तक आप कोर्ट की डिग्री से नहीं लेने जाते, उसको आप शादी को कैंसिल नहीं करवाते, तब तक उस शादी को वैलिड माना जाता है। सेक्शन थर्टीन बात करता है किसके बारे में, DIVORCE के बारे में, क्या क्या प्रोसीडिंग्स है, क्या क्या इनके अंदर सब क्लॉजिंग है। तो सेक्शन थर्टीन का वन जो है एडल्ट्री की बात करता है, इसके ऊपर इंपॉर्टेंट अब केस लॉ आ गया Joseph Shine versus Union of India. Thirteen one एक क्रुएलिटी की बात करता है, इंपॉर्टेंट केस लॉ है रसल वर्सेस रसल, दास्ताने वर्सेस दास्ताने, ये दो इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद शोभा रानी वर्सेस ललिता, इसके बाद इंपॉर्टेंट है शोभा रानी और उसके बाद ललिता वर्सेस ओ पी एस, मेरे ख्याल से ओम प्रकाश शर्मा था। वन बी डिजर्टेशन की बात करता है, दो साल तक जब मियाँ बीवी अलग अलग रहते हैं, तो इसमें क्या है एनिमस डेसरेंडाई है, मतलब आपका मेंटल एलिमेंट, दोनों मियाँ बीवी ने सोच लिया भाई इस बंदे के साथ तो रहना ही नहीं, ठीक, चाहे वो एक घर के दूसरे दूसरे कोने में रह रहे हो तब भी आपको पता है डिजर्शन हो सकता है दो साल तक जो है, they are not even looking at the face of each other and mentally they have decided that कि अब वो बंदा मेरे लिए बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। सावित्री पांडे वाला केस है versus Prem Pandey. Section one A one B हो गया। सेक्शन टू जो है कन्वर्जन की बात करता है, जब आप कन्वर्ट कर लेते हो। थ्री जो है बात करता है किसके बारे में बात करते हैं, मेंटल, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ। सेक्शन थर्टीन का थर्ड क्लॉज, फोर्थ क्लॉज और फिफ्थ क्लॉज, ये मेंटल लेप्रोसी और एड्स के बारे में बात करते हैं। जब इनमें से कोई ऐसी कंडीशन आ जाए तब भी जो है आप DIVORCE ले सकते हैं जाके अपने पार्टनर से। सिक्स क्या है इंटर रिलीजियस ऑर्डर, भाई साहब अब आपका जो पार्टनर था वो बाबा बन गया। और सेक्शन थर्टीन सेवन जो बात करता है सात साल से कोई खबर ही ना हो इस इंसान की, भाई साहब बंदा कहाँ चला गया, तो क्या है तब भी एक वैलिड चीज़ है DIVORCE लेने के लिए। सेक्शन थ्री फोर फाइव को याद करने के लिए आपको सिंपल सा तरीका है, M L A, member of legislative assembly जो होते हैं ना, जब इंसान मेंटली डिसेबल्ड हो, मेंटली प्रॉब्लम हो जाए इसके अंदर, लेप्रोसी हो जाए या एड्स हो जाए। तो क्या है ये सेक्शन 13 के थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ, सिक्स्थ में क्या है, बाबा बन जाए, एंटर रिलीजियस ऑर्डर। 7 मतलब 7 साल से हमें पता ही नहीं वो कहाँ चला गया, गायब हो गया। ये चीज़ आपको याद रखनी है। थर्टीन वन ए के अंदर जो है इरिट्रीवेबल ब्रेकडाउन ऑफ मैरिज के ऊपर बात की गई है कि जब जो है non resumption of cohabitation, cohabitation ही नहीं हुआ लास्ट एक साल से, जब से जुडिशियल सेपरेशन या कॉन्जुगल राइट्स की जो है डिग्री जो है पास कर रखी है तब से, तो ये इरिट्रीवेबल ब्रेकडाउन ऑफ मैरिज है। Thirteen one A direct as it is पूछ लिया जाता है। इसके अंदर ये जो क्लॉज नंबर है एज सच नहीं पूछते, पर आपको फिर भी याद होने चाहिए कि 1 पे तो एटलीस्ट ज़रूर पता होना चाहिए क्रूएलिटी, क्योंकि 1 पे एडल्ट्री और वन ए पे क्रूएलिटी है, ये चीज़ आपको ज़रूर पता होना चाहिए। थर्टीन टू जो है, ये जो क्लॉजेज हैं, ये वाली जो चीज़ है ना, ये सिर्फ आदमी के पास भी है और औरत के पास भी है DIVORCE लेने के लिए, पर जो थर्टीन टू वाला है ना, ये जो ग्राउंड्स है ये सिर्फ औरतों के पास है DIVORCE की एप्लीकेशन फाइल करने के लिए। क्या है, बाइगेमी, हस्बैंड एक और औरत के साथ हो गया, रेप, सोडोमी या बेस्टियलिटी कर दी, non resumption of cohabitation after the order of maintenance, maintenance का ऑर्डर पास हो गया, उसके एक साल बाद तक भी प-, मियाँ बीवी में कोहेबिटेशन नहीं हुआ, या उस औरत की जो शादी हो गई थी 15 साल से पहले हो गई थी और 18 की होने से पहले, मेजर होने से पहले उस औरत ने कहा मेरे को तो ये शादी है करनी ही नहीं, मैं उस तरी उस स्टेट ऑफ माइंड में ही नहीं थी, इन्होंने तो मेरी शादी 15 साल से पहले ही करा दी और अभी मैं 18 की नहीं तो मैं इस शादी को तलाक लेना चाहती हूँ, तो it, it is a valid ground for divorce. ठीक, थ्योरीज ऑफ DIVORCE की हम बात करते हैं। देखिए offence slash guilt hash fault theory, ठीक है, ऑफेंस थ्योरी भी आती है, गिल्ट थ्योरी भी आती है, फॉल्ट थ्योरी भी आती है। आपने किसी के साथ ऑफेंस कर दिया या कोई गिल्ट में चले गए, कोई गिल्ट थ्योरी की कोई कोई फॉल्ट हो गया, वो हो गया। Plus second irretrievable breakdown of marriage हमने पीछे पढ़ा है, थर्टीन वन ए में आती है। और थर्टीन बी जो है म्यूचुअल कंसेंट थ्योरी की बात करती है। ये दोनों तो डायरेक्टली जो है हमारे इसमें है भी। ठीक, ये तीन थ्योरीज हैं हमारे पास। थर्टीन ये बात करता है ऑल्टरनेटिव रिलीफ, ऑल्टरनेटिव रिलीफ की ये बात करता है अदर देन थर्टीन टू सिक्स और सेवन। देखो आप ऑल्टरनेट रिलीफ मतलब DIVORCE के अलावा जो है कोर्ट चाहता है कि आपका DIVORCE ना दिया जाए, क्यों, मियाँ बीवी यार मस्त साथ में रहे। तो पहले क्या करता है वो ऑल्टरनेट रिलीफ देता है लोगों को कि आप जुडिशियल सेपरेशन में रहो, थोड़ा दूर रहोगे तो शायद से प्यार वापस प्यार पनप जाए आप लोगों में। तो क्या है अगर आप थर्टीन टू, टू मतलब अगर आप कन्वर्ट हो गए, सिक्स मतलब कोई बाबा बाबा बन गए, सेवन मतलब सात साल से आप गायब, तो ऐसे केसेस में जो है ऑल्टरनेट रिलीफ नहीं होगा, तब तो आपको DIVORCE मिल जाएगा। पर इसके अलावा अगर कोई भी सिनेरियो है तो जो पहले कोर्ट जो है जुडिशियल सेपरेशन की डिग्री पास करेगा, ना कि डायरेक्ट DIVORCE। नहीं तो हमारे हिंदुस्तान में फुल स्केल पे शादियां टूटेंगी। थर्टीन बी जो है म्यूचुअल कंसेंट।
जब क्या है, आप मियाँ बीवी ने डिसाइड कर लिया कि हम लोग एक या एक साल से ज़्यादा से सेपरेटली रह रहे हैं और उन दोनों ने म्यूचुअली एग्री कर दिया है, तब जो है सेक्शन थर्टीन बी के अंदर म्यूचुअल कंसेंट की पिटीशन डल जाती है DIVORCE की। बाकी जो आपकी पूरी प्रोसीजर है इसमें छः महीने से लेकर अट्ठारह महीने तक का एक क्लॉज दे रखा है, वो चीज़ आप पढ़ लेना। पर thirteen B mutual consent paper में अगर वो पूछेंगे तो आपसे बस यही पूछेंगे। सेक्शन फोर्टीन बात करता है no petition for divorce within one year of marriage. आपकी शादी हो गई है तो भैया पहले एक साल तक, आज शादी हुई तो अब से अगले एक साल तक आप DIVORCE की कोई भी पिटीशन जो है फाइल नहीं करेंगे। हाउएवर इन रिसेंट टाइम्स जो है कोर्ट ने एक कुछ ऐसे एक्सेप्शनल केसेस में सेक्शन फोर्टीन को ओवर रूल कर दिया गया, पर जनरल केस यही है। सेक्शन फिफ्टीन बात करता है arrangement remarriage after obtaining divorce. Section fifteen बात करता है रीमैरिज आफ्टर ऑब्टेनिंग DIVORCE, तो कहता है बिल्कुल सर आप शादी कर सकते हैं, पर कंडीशन क्या है आपका DIVORCE हो गया हो पहली वाली शादी में। सेक्शन सिक्सटीन बात करता है legitimacy of children of void and voidable marriages. तो ऐसे बच्चों को जो कोर्ट ने जो है बिल्कुल लेजिटिमेट माना है, उन बेचारे बच्चों की कोई गलती नहीं होती। सेक्शन सेवनटीन बात करता है बाईगैमी की, और बाईगैमी जो है पनिशेबल है। कहाँ पनिशेबल है? सेक्शन four ninety four and four ninety five of IPC, ये इसी सेक्शन में मेंशनड है, तो ये तीनों सेक्शन अच्छे से रट लेना, इनकी खूब आदत है, ये मिला मिला के ऐसी चीज़ें पूछते हैं पेपर में। ये इंपॉर्टेंट चीज़ थी। अब इसके अंदर आओ MEINTENANCE पढ़ते हैं। सेक्शन ट्वेंटी फोर और सेक्शन ट्वेंटी फाइव में जो है both husband and wife, H and W मतलब दोनों के दोनों लोग जो हैं एप्लीकेशन लगा सकते हैं MEINTENANCE में। तो चौबीस और पच्चीस में फ़र्क क्या है? चौबीस क्या होती है? पेंडेंटे लाइट, जब आपका केस चल रहा होता है ना DIVORCE प्रोसीडिंग का या किसी चीज़ का, उसके बीच में अगर कोई पिटीशन लगती है तो सेक्शन ट्वेंटी फोर में लगती है। और जो फाइनल सब कुछ डिसाइड होने के बाद कि अभी अभी ऐसे ऐसे हो गया, सब कुछ फाइनल हो गया, तब जो है परमानेंट एलिमनी DIVORCE आपको ग्रांट हो चुका है या है ना, तब जो है आपकी जो पिटीशन लगती है, एप्लीकेशन लगती है, वो सेक्शन ट्वेंटी फाइव की हो जाती है और आपको परमानेंट एलिमनी मिलती है और साठ दिन के अंदर अंदर आपको ये एप्लीकेशन को डिस्पोज कर दिया जाता है। प्लस ये एक इंडिपेंडेंट राइट है and it is not controlled by Hindu adoption and maintenance act के अंदर। हामा जो है Hindu adoption maintenance act के अंदर MEINTENANCE कहाँ मेंशन है? 1956 में। यहाँ जो है देखो क्या चीज़ है, सिर्फ only wife is eligible for maintenance. CrPC में भी वन ट्वेंटी फाइव से वन ट्वेंटी एट में सिर्फ वाइफ एलिजिबल है, पर Hindu Marriage Act में both husband and wife are eligible. अट्ठारह उन्नीस बीस एज इट इज सेक्शन याद कर लेना है, MEINTENANCE ऑफ वाइफ की बात करते हैं, ठीक, कि अट्ठारह एक कहता है कब वो एंटाइटल्ड है, अट्ठारह दो कहता है when she is not entitled. तो इतना डेप्थ में आएगा नहीं, पर आप बेयर एक्ट साथ में लेके बैठे हो तो हाथों हाथ पढ़ते हुए चलो।
सेक्शन 19 MEINTENANCE की बात करता है विडो डॉटर इन लॉ की, कौन देगा? फादर इन लॉ देगा, उसका ससुर। सेक्शन 20 बात करता है maintenance of children and aged parents. तो ये तीनों सेक्शन आपको याद होने चाहिए, वो क्रोनोलॉजी में मैच करके दे देंगे कि आप बता दो। ये ज़्यादातर ऐसे क्वेश्चंस आते हैं कि सेक्शन नंबर बताओ, ये चीज़ कहाँ दे रखी है। 125 से 128 ये भी बात करता है किसकी, MEINTENANCE टू वाइफ। ठीक, यहाँ पेरेंट्स वेरेंट्स की भी मेरे ख्याल से 125 में बात है, आप पढ़ लेना। ये क्या मैंने MEINTENANCE का सारा इकट्ठा एक में कवर कर दिया। जो है रामा सुबैया वर्सेस चेंचमुनिया, ये क्या Adoption से रिलेटेड केस है, पर यहाँ जो है ना मैंने सेक्शन 4 भी लिख दी है, तो इसलिए आप कंफ्यूज मत होना। ये जो मैंने सेक्शन 4 भी लिखा है ना, ये पता है मैंने कहाँ से लिख दिया, ये Hindu minority and guardianship act में मेंशनड है। और अब जो मैं सेक्शन 5 और इन सब लोगों की जो है मैं बात करूँगा, ये मैं बात करूँगा Hindu adoption and maintenance act की, तो आप प्लीज़ कंफ्यूज मत होना। सेक्शन 5 जो है ये बात कर रहे हैं Adoption, कौन सा, कौन से एक्ट के अंदर, Hindu adoption maintenance act 1956 के अंदर। कोई भी जो Adoption जो है अगर जो इस एक्ट के हिसाब से नहीं होगा वो वॉइड होगा। सेक्शन 6 जो है बात करते हैं असेंशियल्स ऑफ या रिक्विजिट ऑफ वैलिड Adoption के बारे में। ठीक, इंपॉर्टेंट चीज़ है। 7 और 8 जो है ये बात 7 बात करता है कैपेसिटी ऑफ मेल हिंदू और सेवन एट बात करता है कैपेसिटी ऑफ फीमेल हिंदू। तो 7 में जो है कब कब जो है आप एक मेल हिंदू को Adoption में ले सकते हो, और 8 जो है बात कर सकता है कब कब आप एक फीमेल हिंदू को जो है Adoption में टेक इन कर सकते हो। 9 जो है बात करता है कि जो पर्सन जो है ये ऊपर जो है 7 और 8 में जो आपको दे रहा है इसके पास ही whether he has the capacity to do so, वो आपको Adoption दे भी सकता है नहीं दे सकता। 7 8 में मेल 8 में फीमेल, देखो मैंने लिखा हुआ है। सेक्शन 10 में जो है person adopted capable of being taken in Adoption। अब 7 में क्या है, आपने डिसाइड कर लिया लड़का लेंगे या लड़की लेंगे Adoption में। 9 में आपने देख लिया कि हाँ जी जिस बंदे से ले रहे हैं उसके पास तो प्रॉपर राइट है उस बंदे को Adoption में देने के लिए। 10 में आपने ले लिया कि भैया जिस बच्चे को अब मैं ले रहा हूँ क्या वो बच्चा भी कैपेबल है Adoption में लेने के लिए, तो इसके अंदर एक कंडीशन है कि वो जो बच्चा है वो 15 साल से उसकी उम्र कम होनी चाहिए। और भी कंडीशन है, आप वो खुद पढ़िएगा। सेक्शन 11 जो है Adoption should be made in compliance with other conditions. अगर आप एक लड़का अडॉप्ट करें तो इससे पहले आपका कोई बेटा, ना उस बेटे का बेटा, ना उस बेटे के बेटे का बेटा होना चाहिए। ठीक, इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखना। और अगर डॉटर अडॉप्ट करें तो ना तो कोई आपकी खुद डॉटर होनी चाहिए, ना आपके बेटे की कोई डॉटर होनी चाहिए। इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखना। सेक्शन 15 सुपर इंपॉर्टेंट है, कहता है एक बार अगर Adoption हो गया तो कैंसिल नहीं हो सकता है। ठीक, अब इसके बाद हम आ जाते हैं Hindu minority and guardianship act के अंदर। सेक्शन 6 जो है एज इट इज़ आप याद कर लेना, क्यों? क्योंकि सेक्शन 6 जो है ये बात करते हैं नेचुरल राइट्स ऑफ गार्डियंस की, करते हैं सेक्शन 6 की natural guardian of a Hindu minor कि वो कौन होता है। तो देखिए पहले तो जो है माना जाता है कि फादर होता है, और उसके बाद जब उस लड़की की शादी हो जाती है तो वो हस्बैंड होता है। ये चीज़ आप याद रखना। 18 में क्या है, पावर ऑफ नेचुरल गार्डियन की है।
कि क्या क्या उसकी पावर्स हैं, ये आप खुद पढ़िएगा। इसके अंदर एक मैंने ये वाली चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए लिख रखी है पावर ऑफ नेचुरल गार्डियन में, अगर एक नेचुरल गार्डियन कोर्ट ने अपॉइंट कर दिया और वो उस बच्चे की जो प्रॉपर्टी है उसको जो है वो 5 साल से ज़्यादा के लिए किसी और को नहीं दे सकता, प्लस 1 साल से ज़्यादा के लिए अगर वो मेजॉरिटी अटेन करने वाला है तो अगर उसने ऊपर जो है 5 साल से कम के लिए दी पर वो अगले साल ही मेजॉरिटी अटेन कर लेगा और उसने 4 साल के लिए दे दी तो वो भी इनवैलिड होगा। तो क्या है, आप 5 साल से ज़्यादा के लिए नहीं दे सकते, प्लस जैसे ही वो मेजॉरिटी अटेन कर ले तो उससे 1 साल बाद तक जो है मैक्सिमम वो जो लैंड है किसी और के पास हो सकती है, उसके बाद जो है वो जो लैंड बेनिफिट के लिए थी वो वापस उस बच्चे की हो जाएगी। मतलब 18 का है तो मैक्सिमम वो 19 तक किसी और के पास हो सकती है, जैसे वो 19 का हो जाएगा वो लैंड उसके पास वापस आ जाएगी। सेक्शन 12 बात करते हैं कि आप गार्जियन जो है कभी भी माइनर के अनडिवाइडेड इंटरेस्ट के लिए जो जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी में है उसके लिए आप कभी भी माइनर को अपॉइंट नहीं करेंगे, ये चीज़ आप याद रखना। देखिए सेक्शन, अब, अब Succession एक्ट के अंदर जो मैं आ जाता हूँ, Succession एक्ट कब आया? 9/9/2005 के अंदर जो है। हाउएवर अगर इन लोगों ने ना धोखा देने के लिए क्या किया था, लोगों को पता चल गया था कि भाई Succession एक्ट आ रहा है, तो लड़कियों से ना उन्होंने पहले ही लैंड ट्रांसफ़र करवा ली। तो 20/12/2004 के बाद भी अगर किसी ने किसी औरत को बेदखल करने के लिए लैंड इधर से उधर करवाई है, इररिस्पेक्टिव कि ये जो एक्ट आया 9/9/2005 में आया है, वो जो लैंड है वो Hindu Succession एक्ट के हिसाब से ही कवर होगी। आपकी चालाकी जो है वो 20/12/2004 से ही कोर्ट ने सिक्योर कर दी कि औरतों को भी जो है बेदखल ना कर दिया जाए। 14 जो बात करता है फीमेल हिंदू की जो प्रॉपर्टी है वो बिल्कुल एब्सोल्यूट प्रॉपर्टी मानी जाती है। थालासमा वर्सेस शेषा रेड्डी 1972 का केस है, सबसे ज़्यादा बार पूछे जाने वाला। सेक्शन 15 जनरल रूल ऑफ Succession बात करता है फीमेल हिंदू से रिलेटेड। सेक्शन 19 जो है ना ये बात करता है मोड ऑफ Succession की, तो ये कैसे कैसे होगी, तो ये होगी पर कैपिटा के थ्रू होगी प्लस टेनेंट्स इन कॉमन्स के थ्रू होगी। ये दोनों वर्ड याद रखना। अब जो है इस हिसाब से होता है, पहले क्या था पर स्ट्राइप्स होता था और जॉइंट टेनेंट्स के हिसाब से होता था पहले, पर अब जो आप ये वाले दो टर्म याद रख लो, क्यों नहीं तो चारों याद करोगे भूल जाओगे। पर कैपिटा याद रखो और टेनेंट्स इन कॉमन याद रख लो। अब जो है इस हिसाब से जो है मोड ऑफ Succession होता है इन Hindu Succession Act. Section 22 अब ये जो है बात करता है प्रीएम्पशन की, कि घर का बंदा है, प्रीएम्पशन मतलब उस बंदे को प्रॉपर्टी पहले मिल जाएगी जो उस प्रॉपर्टी में रह रहे हैं। मतलब अगर वो उतना पैसा देने को तैयार है जितने में दूसरा बंदा वो प्रॉपर्टी दे रहा है, वो जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी हो गई, तो जो घर का बंदा है वो पहली राइट उसकी बनती है, क्योंकि वो भी तो यार वो उस प्रॉपर्टी से ज़्यादा अटैच है और वो आपको अगर सेम पैसा दे रहा है so he has the first right. इसे ही कहते हैं राइट ऑफ प्रीएम्पशन। ये देखिए मैंने लिखा है एम सी डी। हमारे यहाँ ना, मैं दिल्ली में रहता हूँ तो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ऑफ दिल्ली है और वो हमेशा डेट में रहती है, कर्जे में ही रहती है, सही टाइम पे सैलरी नहीं दे पाती थी लोगों को। अब थोड़े हालात शायद से सुधर रहे हैं उन लोगों के, पता नहीं भगवान जाने क्या हो रहा है। तो एम से क्या हो गया, सेक्शन 25 जो है मर्डरर। सेक्शन 26 बात करता है जब आप कन्वर्ट हो जाओ। सेक्शन 27 बात करता है जब आपका जो एयर है वो डिस्क्वालीफाइड हो जाए किसी तरीके से। सेक्शन 28 बात करता है डिजीज़ और डिफेक्ट की। सेक्शन 29 बात करता है एस्चीट की, फेलियर ऑफ हेयर। और सेक्शन 30 बात करता है टेस्टामेंट्री Succession की। देखिए इसके अंदर जो है 25, 26 और 27 ये वो चीज़ बताता है कि कब कब आपको जो है प्रॉपर्टी मिलेगी ही नहीं Succession के अंदर। सेक्शन 28 जो क्या था, पहले एक बंदे को कोई डिजीज या डिफेक्ट होती थी तो उसको प्रॉपर्टी देते ही नहीं थे, तो क्या है अब वो चीज़ को जो है सरकार ने हटा दिया है। क्यों? ये इक्वालिटी को जो है प्रमोट नहीं करती थी। अब जो कोई भी बंदा चाहे इस डिजीज़ या डिफेक्ट के बेसिस पे डिस्क्वालीफाई नहीं होगा प्रॉपर्टी इनहेरिट करने के लिए। यहाँ जो आपको अब से प्रॉपर्टी मिलने लग जाएगी, इसी के लिए ही सेक्शन 28 आया था। 29 अब यार समझ ही नहीं आ रहा है प्रॉपर्टी किसकी है, बहुत ढूंढ लिया नहीं आ रहा, तो एस्चीट में क्या हो जाता है, फेलियर ऑफ हायर होता है और जो प्रॉपर्टी होती है ना ये सीधे के सीधे जो है सरकार के पास चली जाती है फ्री में, बढ़िया हो जाता है सरकार का। सेक्शन 30 जो है टेस्टामेंट्री Succession की बात करता है और ये इसके कहाँ रूल्स गवर्न होते हैं, इंडियन Succession एक्ट के 1925 के थ्रू जो है टेस्टामेंट्री एक्ट Succession के जो रूल्स जो है गवर्न किए जाते हैं। ये जो चीज़ें आप इग्नोर कर दीजिएगा, ये मैंने क्लास 2 एयर्स के बारे में बात करने की चीज़ थी, आप खुद पढ़ना, ये चीज़ आप बिल्कुल मत करना, ignore this thing, okay. So thank you guys for watching this video. I hope मैंने आपको ये शॉर्ट में वीडियो जानबूझ के बनाई थी जिससे जो इंपॉर्टेंट सेक्शंस हैं पेपर में जाने से पहले आप Hindu Marriage Act, Succession Act, guardianship के ये चीज़ आपको पता लग जाए। लीजिएगा। Thank you guys for your support, have a great day.